दोस्तो रिसेंटली में हमारे एक नए सबस्क्राइबर ने सेर किया है मुझे Amazon Flaxip Store के नाम पर ही चल रही पार्ट टेम जॉब वाली एक और वेबसाइट की जानकारी को इस वेबसाइट का लिंक है दोस्तो 91supermarkets.cc बट यहां पर गौर करने वाली बात यह है कि अगर इस URL को open किया जाए तो यहां पर यह URL redact हो जा रहा है एक नई वेबसाइट पर वेबसाइट का लिंक है भारत-mall.cc मैं आज इस awareness वीडियो को बना करके आप लोगों को aware करना चाहता हूँ ताकि आप मेंसे किसी के पास भी अगर इन वेबसाइटों को लेकर के part-time job का offer आया हो तो इसमें आप अपने पैसे को बिलकुल भी investment मत करना आईए एक जलक देख लीजिए इस वेबसाइट का जिसमें आपको अपने पैसे को बिलकुल भी investment नहीं करना है भारत-mall.cc ये रहा है इसका इंटरफेस दो लाख रुपे महीने कमा सकते हो उसी तरीके से लिखा हुआ है जैसे कि अब तक हमने Amazon flagship store वाली वेबसाइटों के बारे में आपको बताया था एंड दिखाया भी था उसी की तरह हुबहु इंटरफेस इस वेबसाइट का भी है यहाँ पर आप देख सकते हो एक दो तीन चार पांच पांच चार तीन दो एक जैसा नंबर भी यहाँ पर रजिस्टर लॉग इन हो जाता है 80 रुप्या मिल जाता है मतलब कुछ भी नंबर रजिस्टर लॉग इन हो रहा है इसलिए जो है मैं आपको के लिए अरली बोल रहा हूँ कि यह वेबसाइट जो है अमेजॉन की बिल्कुल भी नहीं है आप चाहो तो अमेजॉन के किस्टमर के नहों पर उन्हें कॉल करके या उन्हें मेल वगेडा करके भी इस बात को और भी अच्छे से वेरिफाई कर सकते हो इसके अलावा जो है नीचे में यहाँ पर आप देख सकते हो स्क्रॉल करने पर कुछ पैमेंट के प्रूफ दिखाया जा रहे हैं और यहाँ पर इसके टास्क सो होते हैं तो बस इस वेवसाइट में अपने पैसे को आप बिल्कुल भी इन्वेस्टमेंट मत करना क्योंकि Amazon Flaxip Store के नाम पर भले यह वेवसाइट चल रही है किसी स्कैमर ने बनाया है लेकिन यह वेवसाइट जो है Amazon की नहीं है यही बात आप लोगों तक पहुँचाना चाहरा था मैं इसलिए इस आवेवेवसाइट वीडियो को बनाया हूँ लेकिन अगर आप अपने पैसी को आल्रेडी इन वेवसाइटों में इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं तो आपने नोटिस किया होगा कि स्टार्टिंग में 100-200-500 का रिचार्ज करा करके आपको एक वेड्राव दिलाया गया होगा बट यहां में एक बात आपको बता देना चाहता हूँ कि यह वेवसाइट वाले आपको पैसा नहीं भेज़े हैं बलकि यह दिलाने का ही काम की है और किस तरीके से की हैं अगर आपको यह डिटेल में जानना है तो लास्ट मिहां पर आवेड्नेस की वीडियो लगाऊंगा उसको जरूर देखिएगा अगर आपने पैसे इनवेस्टमेंट कर दिया था इस वेवसाइट में उसके बाद इस अवेड्नेस वीडियो को आप देख रहे हैं तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप इनके और भी टास्कों कम्प्लीट मत करना और कोई भी टैक्स वागिरा मत पे करना इनकी हेल्प करने वाली बातों में भी बिल्कुल भी मत आना आपको जो हैं साइबर क्राइम डिपार्टमेंट से हेल्प लेनी चाहिए साइबर क्राइम.GO.GO.GO पर जाएए और एक साइबर कम्प्लेंट कर दीजिए जिसमें आपको मेंसन करना है सभी ट्रांजेक्शन की डिटेल्स और किस तरीके सी स्कैम हुआ है सभी चीज़े हैं इसके अलावा आप 1930 नंबर हैं उसको भी डाइल कर सकते हो साइबर क्राइम डिपार्टमेंट का ही नंबर है साथी में Google पे, फोन, पे, पे टियम जिससे भी आपने ट्रांजेक्सन क किया था उसके करिक्स्टमर के नम पर बात कीजिए और उन से रिक्वेस्ट कीजिए कि सर जो ट्रांजेक्सन मैंने किया था उसे मेरे साथ जो है फ्रॉड हो चुका है उस ट्रांजेक्शन इमाउंट को प्लीसा पर रिवर्स करवा दीजिए आप ये रिक्वेस्ट अपने बैंक से भी कर सकते हो लेकिन दोस्तो इसके अलावा और कोई भी उपाई नहीं है